सो गाइस, आज का ये वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला, स्पेशली उन लोगों के लिए जो वर्डप्रेस के ऊपर में काम करना सीखना चाहते हैं, वेबसाइट्स बनाना सीखना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये आ जाती है कि भाई वर्डप्रेस के लिए, क्योंकि वर्डप्रेस के लिए हमें सर्वर की रिक्वायरमेंट होती है, वो आप ऑनलाइन कहीं पर भी परचेस नहीं करना चाहते। तो आज मैं आपके लोकल कंप्यूटर के अंदर वर्डप्रेस को कैसे इंस्टॉल किया जाता है और कैसे उसके ऊपर में आप बहुत ही शानदार वेबसाइट जो है वो बना सकते हैं, पूरा ए टू जेड जो है मैं आपको इसमें प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। वेबसाइट भी बनाएंगे और उसके अंदर जो आपके थीम्स होती हैं कौन सी इस्तेमाल करनी चाहिए और पेजेस कैसे क्रिएट करने, कैसे जो है एक बेहतरीन जो है आप वेबसाइट्स वगैरह बना सकते हैं, ये आज के इस वीडियो के अंदर जो है प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं। अगर आप भी वर्ड वर्डप्रेस के ऊपर में काम करना चाहते हैं और अपने ही लोकल कंप्यूटर के ऊपर में, कोई पेड होस्टिंग की बात नहीं कर रहा हूं, तो वीडियो में अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत मेहनत लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, और आपको मजा आए तो क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, दूसरों तक शेयर कर देना। तो गाइस बने रहिए एंड तक। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल डिजिटल मंजीत।
चलिए गाइस, हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पर जो है मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से लोकल कंप्यूटर के ऊपर में आप वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके ऊपर में जैसी वेबसाइट्स बनाना चाहते हैं वैसी वेबसाइट जो है आप बना सकते हैं। उसके लिए कोई आपको पेड जो होस्टिंग होती है वो आपको लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन अगर आप पेड होस्टिंग में जाना चाहते हैं तो जो हमारी ऑफिशियल होस्टिंग्स जिस पे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट्स होस्ट रहती हैं वही मैं आपको रिकमेंड करूंगा, जो कि है होस्टिंगर की। उसके लिए लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, उस पर आप क्लिक करके अगर आप कोई भी होस्टिंग प्लान या डोमेन परचेस करते हैं तो डेफिनेटली उसका एक कुछ अमाउंट जो है वो हमें डेफिनेटली मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी यहाँ पे सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चाहिए दो तीन चीजें। तो गूगल पे जाना है और यहाँ पे आपको एग्जाम्प लिखना है और यहाँ पर आपको ये डाउनलोड वाला बटन मिल जाएगा, जो कि ये आप, आपका जो है अपाचे सर्वर काइंड ऑफ है, यानी कि लोकल में आपका अपाचे सर्वर है ये, जहां से आप ऑपरेट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके पास में अगर विंडोज है तो आप ये ले सकते हैं, लिनक्स है तो ये ले सकते हैं, या फिर एप्पल वगैरह है तो आप ये वाला डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए जैसे हम अदर सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल करते हैं बिल्कुल वैसे ही हमने इसको इंस्टॉलेशन कर लेना है। ये एक आपने डाउनलोड करके इंस्टॉल करना, दूसरा आपको वापस गूगल पे जाना है और यहाँ पे लिखना है वर्डप्रेस डाउनलोड। वर्डप्रेस डाउनलोड पे जाएंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट WordPress dot O R G पे जाएंगे, इस पे आपने क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद ये आपको मिल जाएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। यहां से आपने जो है डाउनलोड वाला ये लिखा हुआ बटन बना हुआ डाउनलोड वर्डप्रेस। अभी जो वर्जन जब मैं ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ वो है सिक्स पॉइंट फाइव पॉइंट थ्री, लेकिन आपके केस में जो है ये इससे भी हायर हो सकता है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है इस तरीके से। तो you can see आपका डाउनलोड जो है इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किया हुआ है इसलिए मैं इसको कैंसिल कर दे रहा हूँ। और यहाँ पर मेरे पास में जो है एक फोल्डर बनाया मैंने डी एम करके, उसके अंदर ये रहा आपका डाउनलोड किया हुआ, जो कि मैंने एक दिन पहले डाउनलोड कर लिया था। तो यहाँ पे वर्जन था फाइव पॉइंट टू, तो सिक्स पॉइंट फाइव पॉइंट टू था। अभी हमारे पास में एक वर्जन और बढ़ गया है। तो मैं कोई भी यूज करो सेम प्रोसेस रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपने इसको जिप है तो आपने इस पर राइट क्लिक करना है और इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। जैसे आप करेंगे तो आपको इस तरह का एक और फोल्डर बन जाएगा, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिलेगा वर्डप्रेस का फोल्डर, इसको आपने कर लेना कॉपी। कॉपी करने के बाद में आपने जो एग्जाम सर्वर जो इसके अंदर इंस्टॉल किया है तो वो आपका जहां पर भी है, जनरली हम लोग डिफॉल्ट में करते हैं तो सी ड्राइव पे आता है। तो सी ड्राइव पे ये रहा आपका फोल्डर, इस पे ओपन करना। यहाँ पर आपको मिलेगा H T docs. H T docs में जाके आपने जो आपने फोल्डर वर्डप्रेस का कॉपी किया है उसको कर देना आपने यहाँ पे पेस्ट। अब पेस्ट करने के बाद जो है आपको कुछ सेटिंग्स करनी है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे वर्डप्रेस पे क्लिक करना है, ओपन करना है इस फोल्डर को। यहाँ पर एक फाइल मिलेगी आपको W P dash config dash sample dot P H P। आपने इस फाइल को कॉपी करना है और पेस्ट कर देना है। और जो इसकी डुप्लीकेट कॉपी हुई है उसको आपने यहाँ से ये सारा जो सैंपल तक का है इसको हटा देना है। यहाँ पे con W P dash config dot P H P छोड़ देना है। इसको आपने ओपन करना है, इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर इसको ओपन करने के लिए आप कोई भी फ्री सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। मैं आपको बता देता हूँ, आपको अगर ये चाहिए फ्री सॉफ्टवेयर्स तो आप गूगल पे जा सकते हैं, राइट। वैसे तो नोटपैड जो लोकली होता है उस पर भी आप ओपन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप थोड़ा सा प्रोफेशनल जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे लिख सकते हो नोटपैड प्लस प्लस डाउनलोड कर सकते हो, या फिर जो अभी आपने मैंने मेरे पास सिस्टम पे देखा that is Sublime text, ये भी आपका फ्री है। या फिर इसके अलावा अगर कोई भी और अदर एप्लीकेशन आप यूज करना चाहते हैं, you are free to use that. पर मेरे पास में यहाँ पे इंस्टॉलेशन जो हो रखा है वो है आपका सबलाइम टेक्स्ट और नोटपैड, दोनों ही अवेलेबल है। मैं यहाँ पे सबलाइम टेक्स्ट के अंदर ये ओपन करा, यहाँ पर ये डिफाइन और डी बी नेम, यहाँ पे डेटाबेस नेम here, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वर्डप्रेस, और उसके बाद में डी बी यूजर जो कि डिफॉल्ट होता है, जो कि जिसको हम कहते हैं रूट, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ रूट। अभी तक हमने जो आपका एग्जाम सर्वर है वो चालू नहीं किया है। डी बी जो पासवर्ड है उसको बेसिकली हमने क्या करना है, सेलेक्ट करना है और डिलीट कर देना है, that's it. और इस फाइल को यहीं पे सेव कर देना है और सेव करके आप चाहे तो उसको बंद कर सकते हैं।
मिनिमाइज कर दो इसको। और इसके बाद जो है हमने क्या करना है, जो आपका एग्जाम सर्वर है उसको हमने चालू कर लेना है। तो मैं उसको स्टार्ट कर लेता हूँ, जस्ट अ मिनट। तो यहाँ पे अब देखते हैं ये रहा, इसको ओपन करना है, येस पे क्लिक करना है और ये हमारा सर्वर अभी बंद है। तो यहाँ पे तीन चीजें आपको चालू करनी है, अपाचे, MySQL and FileZilla. तो मैं अपाचे स्टार्ट कर देता हूँ पहले, फिर MySQL start कर देता हूँ, then आपका फाइलजिला स्टार्ट कर देते हैं, सो that कि हम वर्डप्रेस को इंस्टॉलेशन कर सकें। अब हमने वापस से वेब ब्राउजर पे जाना है और यहाँ पे जाके आपने लिखना है लोकल होस्ट। आप ये लोकल होस्ट भी लिख सकते हैं या फिर आप जो है यहाँ पे लोकल होस्ट ना लिखिए one twenty seven one twenty seven dot zero dot zero dot one भी लिख सकते हैं। इसका भी मतलब यहाँ पे लोकल होस्ट ही होता है। तो अब मैं यहाँ पे लोकल होस्ट लिख देता हूँ और इंटरफेस, एंड जैसे मैंने एंटर करा तो मेरा इंटरफेस कुछ इस तरीका दिखाई दे रहा है, बट आपके केस में इंटरफेस थोड़ा सा डिफरेंट होगा because इसके अंदर हमने कुछ प्रोजेक्ट वगैरह काम चल रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग हमने कुछ चेंजेस किए हुए हैं। बट don't worry, आपके और इसमें कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। इसके बाद आपने जो है यहाँ पे आपको ये P H P my admin दिख रहा है फोल्डर, इसको ओपन कर सकते हैं, लेकिन आपके केस में यहाँ पर एक लिंक होगा P H P my admin लिखा होगा, उस पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे लिख सकते हैं लोकल होस्ट और उसके बाद में फॉरवर्ड स्लैश लगा के उस पर लिखेंगे पी एच पी, then उसके बाद में माई डैश एडमिन, राइट। उसके बाद में जब आप एंटर करेंगे तो आपके सामने जो है P H P my admin जो है वो ओपन हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर आने के बाद ये हमारे कुछ पहले से बने हुए हैं डेटाबेस, लेकिन आपके केस में ये सारे डेटाबेस नहीं होंगे क्योंकि आपने पहली बार किया है। बट हमारे पास में कुछ डेवलपर्स काम करते रहते हैं तो डेफिनेटली कुछ हमें रिक्वायरमेंट्स रहती है, वो चल रही है। यहाँ पे आपने न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पर रिमेंबर आपका वर्डप्रेस हमने डाला था तो वर्डप्रेस ही आपने यहाँ पे लिख के और इसको डेटाबेस को कर देना है क्रिएट। तो ये हमारा वर्डप्रेस का you can see database हो चुका है क्रिएट। अब हमें क्या करना है, सीधा वापस जाना है और यहाँ पे जाके लिखना है लोकल होस्ट। उसके बाद में फॉरवर्ड स्लैश लगाने के बाद आपने यहाँ पे लिखना है वर्डप्रेस और एंटर कर देना है। जैसे आप यहाँ पे एंटर करेंगे और कुछ ही समय के अंदर आपके सामने जो है वर्डप्रेस का इंस्टॉलेशन का जो पेज है वो बेसिकली आपके सामने आ जाएगा। You can see यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, तो आप जो भी लैंग्वेज प्रेफर करते हैं you can go with that. अगर आप इंडिया या हिंदी या इंग्लिश बोलते हैं तो भी आप डिफॉल्ट में इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट रहने देंगे, that will be fine. But अगर आपको ये चेंज करनी है तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करें और यहाँ पर आप अपनी साइट का नाम डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे लेता हूँ let's say digital Manjeet. आपका यूजर नेम क्या रहेगा, राइट। तो यूजर नेम जो है let's say मैं यहाँ पे कर देता हूँ Manjeet Singh L D H at Gmail dot com, Gmail dot com. आप जो भी यूजर नेम रखना चाहते हैं that is purely up to you. Manjeet Singh L D H at Gmail dot com confirm कर लिया। यहाँ पर आप पासवर्ड अपने अकॉर्डिंग कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। Let's say मैं मेरे हिसाब से अभी जो है यहाँ पे Manjeet at one two three कर देता हूँ। वीक पासवर्ड है, बट आपके केस में वीक नहीं डालना है। अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं लोकली तो कोई दिक्कत नहीं, वीक भी चलेगा। लेकिन जब भी हम आपके जो प्रोडक्शन सर्वर्स होते हैं वहां पर वीक का कभी भी इस्तेमाल नहीं करना है, ये रिकमेंडेशन। अब आपने क्या करना, अभी देखो यहाँ पे मेरा पासवर्ड वीक बता रहा है, इस वजह से इंस्टॉलेशन नहीं हो पा रहा। तो आपने क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक कर देना है, confirm use of the weak password, इस पे क्लिक कर देना। आपने अपनी ईमेल आईडी डालनी है और इंस्टॉल वर्डप्रेस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे एंड you can see हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ पर आपको लिख के आ गया कि आपका इंस्टॉलेशन हो चुका है, here is your user I D, और उसके बाद में आपका पासवर्ड हमने डाल रखा है। तो यहाँ पे हम लॉगिन पे क्लिक करते हैं और यूजर नेम डालते हैं, और डालने के बाद हम यहाँ पे पासवर्ड डालते हैं और एंटर करते हैं एंड you can see हमारे सामने वर्डप्रेस जो है वो इंस्टॉलेशन, उसका बैक पैनल रेडी है, राइट। तो अभी जो है मैं यहाँ पे आपको एक बार इसकी फ्रंट वेबसाइट दिखा देता हूँ। तो उसके लिए आपको करना है लोकल होस्ट फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद लिखना है वर्डप्रेस, एंटर करना है। तो ये इस तरह का इंटरफेस आपको अभी देखने को मिल रहा है, which means आपका वर्डप्रेस जो है वो इंस्टॉलेशन हो चुका है। You can see यहाँ पे लिख के आ रहा है डिजाइंड विद वर्डप्रेस लिख के आ रहा है, और ये सारा वर्डप्रेस ही है। एनीवेज हम चलते हैं वापस बैक पैनल के अंदर। अभी हम यहाँ पे फ्री की थीम यूज करेंगे जिसको हम कहते हैं एस्ट्रा थीम। वैसे तो बहुत सारी थीम्स हैं, आप चाहे कोई भी यूज करें। अगर यहाँ पे ना मिले तो आपने यहाँ पे ऐड न्यू थीम पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारी थीम्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर हमें मिल जाती है एस्ट्रा थीम, इंस्टॉलेशन पे क्लिक करते हैं तो you can see Astra theme जो है वो हमारी यहाँ पे इंस्टॉलेशन होना तैयार हो चुकी है। सो बेसिकली ये इंस्टॉलेशन हो रहा है। बाकी आप देखते हैं इसके अलावा बहुत सारी यहाँ पे थीम्स अवेलेबल हैं, आप जो चाहें वो इस्तेमाल कर सकते हैं। खैर ये हमारी इंस्टॉलेशन हो गई। अब इसको कर लेते हैं एक्टिव, और जैसे ही आपकी ये एक्टिव हो जाएगी एंड you can see आपकी एस्ट्रा थीम जो है वो एक्टिव हो चुकी है। एक बार रिफ्रेश करके यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि you can see ये आपकी एस्ट्रा थीम आ गई, नीचे लिख के भी आ गया WordPress Astra WordPress theme. तो ये आपका इंस्टॉलेशन रेडी हो गया। अब हमने क्या करना है यहाँ पे, इसके बाद हमें कुछ चीजों के ऊपर में काम करना है because website बनानी है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ नोटपैड ओपन, और नोटपैड ओपन करने के बाद यहाँ पे हमने क्या करना है, जो भी हमारे पेजेस बनाने हैं, लाइक हमें होम पेज बनाना है, हमें like say for example service page बनाना है, उसके बाद में अबाउट अस पेज बनाना है, then उसके बाद में कॉन्टैक्ट अस पेज बनाना है, and so on, whatever you feel like. आप यहाँ पे पूरी लिस्ट रेडी करेंगे।
लिस्ट रेडी करने के बाद में सीधा चलते हैं बैक पैनल पे। अच्छा, अभी कुछ और सेटिंग्स कर लेते हैं, उसके बाद पेज क्रिएट करते हैं। पहले पेज क्रिएट कर लो, बाद में सेटिंग कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है यहाँ पे इसके सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में दो जगह पे जाना है, एक जाना है आपको जर्नल पे। जर्नल पे जाने के बाद यहाँ से आप अपना जो टाइम जोन है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। Let's say यहाँ पे कोलकाता करके होगा, ऑस्ट्रेलिया, let me सी, ये आपका एशिया, एशिया के अंदर कोलकाता करके होगा, let me see, here it is, right. आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो डेट फॉर्मेट क्या रहेगा, उसका टाइम फॉर्मेट क्या रहेगा, वीक स्टार्ट कब होती है, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद एंड सेव चेंजेस पे क्लिक कर दें। ये हो गया। इसके बाद जो है आपने जाना है रीडिंग पे। रीडिंग पे जाके कुछ सेटिंग्स करनी है, बट बिफोर this हमें पेजेस क्रिएट करने पड़ेंगे, राइट। तो हम यहाँ पे पेजेस पे, ऑल पेजेस पे चलते हैं। ऑल पेजेस पे जाके ये डिफॉल्ट पेजेस आपको देखने को मिल रहे हैं, आप चाहें तो इनको थ्रैश करके डिलीट कर दें, राइट, हमें रिक्वायरमेंट नहीं है। और उसके बाद में जो है हम यहाँ पे ऊपर साइड पे आपको ऐड न्यू पेज का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे हम जो है क्लिक करते हैं। और क्लिक करने के बाद पहले तो हमने क्या करना है, होम बनाना पेज। होम लिखने के बाद आपको यहाँ पे जो है एस्ट्रा देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करें सेटिंग्स पे, और यहाँ पे फुल विड्थ कर लें। और उसके बाद में यहाँ पे साइड बार चाहिए कि नहीं चाहिए वो आप डिसाइड यहाँ से कर सकते हैं। Then disable the element वगैरह आपको क्या क्या चाहिए, लाइक हेडर नहीं चाहिए या फुटर नहीं चाहिए, राइट, या फिर डिसेबल दी बैनर, जो भी आपको नहीं, मुझे फुटर नहीं चाहिए, मैंने यहाँ पे डिसेबल कर देना या एनेबल कर देना, जो आपको चाहिए जो नहीं चाहिए वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सेटिंग वगैरह कर सकते हैं। और मैं इसको इतना करके यहाँ से सीधा पब्लिश पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, सेकेंड एक और पेज बनाना है, मैं यहाँ पे वापस चलता हूँ और यहाँ पे ऐड न्यू पेज पे चलते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे जाके let's say हम कर लेते हैं सर्विसेज, और इसको जो मैं डायरेक्टली पब्लिश कर देता हूँ because इस पर मुझे कोई चेंजेस नहीं करने। और उसके बाद में जो है यहाँ पे वापस चलते हैं और एक और पेज क्रिएट कर लेते हैं, let's say about us, और इसको भी मैं डायरेक्ट पब्लिश कर देता हूँ। आप जो सेटिंग्स चाहिए आप वो कर सकते हैं जो मैंने बता दी। अब इसके बाद में let's say मुझे कॉन्टैक्ट अस का पेज चाहिए, कॉन्टैक्ट अस का पेज चाहिए, और इसको भी मैंने यहाँ पे पब्लिश कर दिया। That's it, perfect, fine. तो ये करने के बाद अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो you can see यहाँ पे ऑप्शंस आ गए, but you can see home जो है वो पहले होना चाहिए, वो यहाँ पे नहीं है। अबाउट अस जो है वो बाद में होना चाहिए, मुझे वो यहाँ चल गया, मुझे सर्विस चाहिए थी लेकिन आगे पीछे चल गया वो, इसलिए because हमने यहाँ पे मेन्यू डिसाइड नहीं किया है। तो चलिए पहले यहाँ पे चलते हैं अपीयरेंस के अंदर, मेन्यू के अंदर। मेन्यू में जाके हमने पहले मेन मेन्यू क्रिएट करना है, मेन मेन्यू सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे प्राइमरी मेन्यू पे क्लिक करके और इसको क्रिएट मेन्यू पे क्लिक कर दें। यहाँ पर आपको जो चाहिए, जिस ऑर्डर में चाहिए, हम सेलेक्ट करेंगे और इसको ऐड मेन्यू पे क्लिक करते हैं और इसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद अगर देखें तो हमें यहाँ पे बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही दिख रहा है। अब मैं चाहता हूं कि होम पहले पे आ जाए, तो होम पहले पे लाना तो you can see ये आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, that's it. पहले पे होम चाहिए मुझे, ये सब में चला गया, इसको मेन पे रखें। होम को हमने टॉप पे डालना है। उसके बाद मुझे सर्विसेज चाहिए तो मैं यहाँ पे सर्विसेज पे ले आता हूँ। उसके बाद मुझे अबाउट चाहिए, अबाउट अस कर दिया, फिर कॉन्टैक्ट चाहिए। सब यहाँ पे सेव मेन्यू करते हैं एंड उसके बाद रिफ्रेश करते हैं। You can see आपका जो मेन्यू बार है वो परफेक्टली अरेंज हो गया the way we want. अब इसके बाद हमने क्या करना है, अब देखो यहाँ पे Digital Manjit पे क्लिक करता हूँ तो ये कुछ ऐसा आ रहा है, बट अगर मैं होम पे क्लिक करता हूँ तो मुझे होम जो है वो फुल विड्थ में दिखाई दे रहा है। तो मुझे होम चाहिए यहाँ पे, लेकिन ये होम पे ये आ रहा है। तो इसके लिए क्या करना है, हमने वापस चलना है सेटिंग्स के ऊपर। सेटिंग्स में जाके आपको रीडिंग पे जाना है। रीडिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पे स्टैटिक पेज पे एनेबल करना है। होम पेज पे आपने सेलेक्ट करना है जो भी आपको पेज होम के तरह चाहिए, हमें होम वाला करना चाहिए। उसके बाद आपने इसमें कोई चेंजेस नहीं करने और यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना। Now if I refresh तो you can see home आ गया और ये आपका होम भी सेलेक्ट हो गया। अगर मैं यहाँ पे भी क्लिक करता हूँ तो भी हमें होम ही मिल रहा है जो हमें चाहिए था। चलो अभी वेबसाइट कैसे इसमें क्रिएट करनी है उसकी तरफ बढ़ते हैं। पेजेस पे चलते हैं, यहाँ पे ऑल पेजेस पे, यहाँ पे हमने ओम जो होम है उस पे एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद ओके, हमने एक प्लगइन इस्तेमाल नहीं करा तो अभी प्लगइन एक और इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आपने जाना है अपीयरेंस पे और यहाँ पे जाने के बाद ओके सॉरी ये प्लगइन पे जाना है, इंस्टॉल प्लगइन पे क्लिक करना है। तो ये डिफॉल्ट वाले जो प्लगइन्स हैं आपको नहीं चाहिए तो आप इनको डिलीट कर दो because ये अल्टीमेटली आपके कहीं ना कहीं कंजम्पशन करेंगे। ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करो और यहाँ पे जाके आपने सर्च करना है एलिमेंटर। एलिमेंटर को आपने सर्च करना है, लेकिन इसके लिए आपके पास में इंटरनेट होना मैंडेटरी है, तभी ये आपका काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो यहाँ पर आपका बाय एलिमेंटर है, तो ये आपने जो है एलिमेंटर को यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। तो ये हमारा एलिमेंटर जो है वो हो रहा है इंस्टॉलेशन, और जैसे ही आपका ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट होता है हम कर देंगे इसको एक्टिव। ये फ्री है, राइट। प्रो वाला हमने नहीं करा, अभी लाइसेंस वाला नहीं करा है, उसके अंदर क्या होगा वो फिर कभी आपको दूसरे वीडियो में करेंगे। आज का हम फ्री का टास्क कर रहे हैं। एक्टिवेट कर देते हैं and you can see activate हो चुका है। पेजेस पे चलते हैं अभी, और अभी पेजेस पे जाने के बाद हम यहाँ पे होम पे एडिट पे क्लिक करते हैं और अब आप देखेंगे टॉप साइड पे आपको एडिट विद एलिमेंटर लिख के आ रहा है। तो मैं इस पे क्लिक कर देता हूं और क्लिक करने के बाद हमें ये लेकर आ जाएगा एलिमेंटर पे, और एलिमेंटर पे आने के बाद you can design the website as per your requirement.
यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपके पास में कुछ लेआउट्स एंड कुछ बेसिक टूल्स हैं। प्रो वाले जो हैं वो आप यूज नहीं कर सकते, you can see lock लगे लॉक लगे हुए हैं यहाँ पे, तो उसके लिए लाइसेंस की रिक्वायरमेंट, लेकिन फ्री वाले से भी you can design amazing website. चलो करके देखते हैं। सो बेसिकली यहाँ पे हम कंटेनर और ग्रिडिंग सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे। जिनको नॉलेज नहीं है तो देख लें और थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे, you can create amazing website. चलो यहाँ पे वैसे डिजाइन अगर आपको नहीं पता कैसे करना चाहिए, उसका तरीका मैं आपको बता देता हूँ। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे गूगल पे जाना है, वेरी सिंपल, कोई बड़ी थीम करने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने के बाद से फॉर एग्जांपल आपको डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है आपकी, आप और मैं यहाँ पे लेता हूँ let's say Mumbai, right. और यहाँ पे जाने के बाद ये जो स्पॉन्सर वाली वेबसाइट्स हैं आप इनको ओपन कर सकते हैं चाहे तो, या फिर मैं रिकमेंड करूंगा इनको स्किप कर दें। और उसके बाद यहाँ पे जो गूगल वाली आती है ना, ये बड़ी अमेजिंग होती है, राइट। तो इन वेबसाइट्स को हमने ओपन कर लेना है सो that कि हम देख सकें कैसा डिजाइन हमें चाहिए। ये वाला डिजाइन आप प्रेफर करें तो ठीक, नहीं करें तो you can close this. ये चाहिए, नहीं चाहिए, क्लोज this. ये वाला चाहिए, नहीं चाहिए, क्लोज this. जो आपको चाहिए। बड़ी अमेजिंग से डिजाइन लग रहा है, बट काफी एडवांस है। इसके बारे में भी मैं आपको आने वाले वीडियोस के अंदर जो है बताऊंगा पूरा प्रैक्टिकल, कैसे इतना रिच कंटेंट के साथ में इतनी अट्रैक्टिव एक्टिव वेबसाइट जो है वो कैसे बना सकते हैं विद वर्डप्रेस। तो अभी हम उसकी तरफ नहीं बढ़ रहे हैं, तो इसको कर देते हैं बंद। तो जैसे ही आपको वेबसाइट चाहिए वैसा आप थीम सेलेक्ट कर लें, और सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको जो अच्छी लगे वो आप यूज कर सकते हैं। मैं कुछ ऐसी थीम को let's say use कर लेता हूं। मुझे सिर्फ कंटेंट लेना है, बैकग्राउंड की जो इमेजेस हैं यूज करते वक्त ध्यान रखें कि वो आपकी कॉपीराइट नहीं होनी चाहिए, राइट। अगर कॉपीराइट है तो आपने उसको यूज नहीं करना है। तो मैं यहाँ पे इसका सिर्फ इस्तेमाल करूंगा ताकि कुछ कंटेंट मुझे यहाँ से मिल जाए, बस उसके लिए मुझे इसका इस्तेमाल करना है, बाकी मुझे इसका इस्तेमाल कुछ नहीं करना है। Let's say मैं इस वेबसाइट को ओपन करता हूँ because copy नहीं हो रहा उससे, इसको ये भी काफ़ी हैवी है, तो इस वाली वेबसाइट को ओपन करते हैं। Let's see, okay, ये वाली हो गई, core services, let me see. चलो यही हमें कुछ वर्ड का इस्तेमाल कर लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। अब हम चलते हैं वापस डिजाइनिंग के लिए। सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पे एक कंटेनर, तो ऐड न्यू कंटेनर पे क्लिक करते हैं। ग्रिड चाहिए या फ्लेक्स बॉक्स चाहिए, मैं फ्लेक्स बॉक्स पे जा रहा हूँ। यहाँ पे आपके पास में दो चाहिए, चार चाहिए, छह चाहिए, वो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your design. तो मैं यहाँ पे दो भागों में करना चाहता हूँ तो मैं दो भागों में ले लेता हूँ। ये दो अलग अलग पार्ट जो है इसके अंदर आपके आ चुके हैं।
अब इसके बाद जो है आपको से फॉर एग्जांपल ये वाला फिफ्टी परसेंट चाहिए, ये वाला मुझे टेक्स्ट एक साइड पे चाहिए, दूसरी साइड पे कुछ इमेज चाहिए। अब इमेज मैं यहाँ पे इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ सो that कि कोई कॉपीराइट कंटेंट वगैरह ऐसा कुछ ना हो, इस वजह से। और यहाँ पे हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे, कंटेंट का कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। तो हम यहाँ पे टेक्स्ट लेना चाहते हैं, तो टेक्स्ट लेने से पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो सेट करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे जो कंटेनर मैंने लिया उस पर यहाँ पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे इसका पूरा डिटेल देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से सब कुछ सेट कर सकते हैं, बट इसके बाद आपको मिलता है स्टाइल। स्टाइल पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे नॉर्मल कलर या ग्रेडिंग ग्रेडियंट चाहिए, तो जैसा वीडियो चाहिए, या आपको कोई स्लाइडर चलाना है। तो मुझे यहाँ पे जो है लेट से ग्रेडियंट लेना, मैं ग्रेडियंट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपका बोल रहा है कलर बताओ। तो कलर मैं यहाँ पे एक तो ये वाला कलर ही इस्तेमाल कर लेता हूँ लेट से, और यहाँ पे दूसरा जो कलर है मेरा वो लेट से थोड़ा सा और इसको ऐसा कुछ ले लेता हूँ डार्क सा। और उसके बाद में जो है आप चाहें तो इसको कलर को आगे पीछे जैसा चाहिए आपको वैसा कर सकते हैं। और इसको मैं अपडेट कर देता हूँ सो that कि हम देख सकें कि ये आया कि नहीं आया। एंड you can see यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, परफेक्ट। अब इसको हमने सेट करना है थोड़ा सा, ताकि थोड़ा अच्छा लुक भी आए। तो सेट करने के लिए अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपके पास में ना नीचे एंगल्स होते हैं। एंगल्स में आपको कैसा चाहिए, तो मैं यहाँ पे एंगल से फॉर एग्जांपल ये चाहिए, तो you can see यहाँ पे मैं थोड़ा इधर कर रहा हूँ तो इधर आ रहा है, इधर कर रहा हूँ तो इधर आ रहा है। तो मुझे ये ऐसा कुछ चाहिए है, तो मैंने यहीं पे रखा इसको और इसको अपडेट कर देते हैं। अब इसके बाद में कुछ टेक्स्ट वगैरह डालते हैं, फिर वापस इस पे आएंगे और थोड़ा सा सेटिंग करेंगे। चलो वापस चलते हैं। यहाँ पे ये आपको सारे ग्रेडिंग सिस्टम पे जाना है, तो यहाँ पे ऑल आपके जो एलिमेंट्स है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप मुझे चाहिए टेक्स्ट। आपको इमेज चाहिए तो you can add image, like just drag and drop, nothing else. Drag and drop करना होता है और आपका रेडी हो जाता है। अगर आपको ये चाहिए तो ठीक, नहीं तो आप इसको क्या करो, डिलीट कर दो, राइट। दूसरे साइड पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे मुझे टेक्स्ट चाहिए, तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट डालना चाहता हूँ, मैं टेक्स्ट लिख सकता हूँ, लेकिन कंट्रोल एक सेकेंड, जस्ट अ मिनट, इसको वापस से ऐड करते हैं because मैंने डिलीट कर दिया उसको। तो यहाँ पे चलते हैं और इस तरफ मुझे कुछ नहीं चाहिए, इस तरफ मुझे टेक्स्ट चाहिए, तो मैं वापस चलता हूँ, पहले टेक्स्ट सेट कर लेता हूँ। ये मैंने टेक्स्ट एक चाहिए मुझे और दो चाहिए, टेक्स्ट दो लेता हूँ। एक और टेक्स्ट चाहिए तो मैं इसके नीचे चाहिए, मैं ये ले लिया। और मुझे यहाँ पे एक बटन चाहिए, तो you can see यहाँ पे बटन भी अवेलेबल है, मैं बटन भी सेट कर देता हूँ। इतना सेट करना है मुझे और मैं इसका एक बार बैकग्राउंड कलर वापस से सेट कर देता हूँ, which will not take much time. और ये हमने यहाँ से थोड़ा सा सेटिंग करनी है, ये कर दिया। और उसके बाद में जो लेआउट्स कुछ ऐसे मुझे चाहिए थे और इसके बाद अपडेट कर देते हैं। तो अभी हमारा टेक्स्ट आ चुका है, तो you can see यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और ये कुछ इस तरह का हमें देखने को मिल रहा है, बट बड़ा गंदा सा लग रहा है। थोड़ा सा इसको भी अच्छा बनाते हैं। अच्छा कैसे बनेगा ये, चलो वापस चलते हैं। टेक्स्ट पहले तो मुझे यहाँ पे मैं टेक्स्ट ले लेता हूँ, let's say यहाँ से कुछ टेक्स्ट लेना है और या फिर यहाँ से टेक्स्ट ले लेते हैं या यहाँ से ले लेते हैं, ये ले लेते हैं। ये मैंने ले लिया और यहाँ पे जाने के बाद इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ, राइट। ये मैंने लिख दिया। और दूसरा जो है यहाँ पे इसका आप यू आर एल वगैरह डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, बट हमें उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर मैं यहाँ पे क्या लेना चाहता हूँ, स्टाइल में चलता हूँ। स्टाइल में जाने के बाद यहाँ से मैं इसको अलाइन कर सकता हूँ। किस तरफ का मुझे अलाइनमेंट चाहिए, सेंटर चाहिए, लेफ्ट चाहिए, राइट चाहिए, जस्टिफाइड चाहिए, the way you want. आप यहाँ पे कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लेफ्ट अलाइनमेंट ले रहा हूँ। कलर मुझे इसका व्हाइट चाहिए, I need white colour. ये मैंने व्हाइट कलर को सेट कर लिया। और उसके बाद में टाइपोग्राफी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। Let's say size वगैरह अपने अकॉर्डिंग जो है आ, मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। ये मुझे चाहिए। आप चाहे तो फॉन्ट का कलर वगैरह, स्ट्रोक वगैरह सब चेंज कर सकते हैं यहाँ से। शेडो चाहिए, शेडो दे सकते हैं। नीचे वाला टेक्स्ट में भी हम यहाँ पे कुछ लिखते हैं, let's say digital marketing agency in Mumbai. ये मैंने लिया और नीचे वाले पे गया और यहाँ पे जाके मैंने इसको पेस्ट कर दिया। इसको थोड़ा सा मैं ऑरेंज काइंड ऑफ कर देता हूँ, let's say yellow या फिर येलो अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा येलो ये वाला कलर ले लेते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे इसका जो टाइपोग्राफी I think sufficient है इतना ही। आप चाहें तो इसका जो स्पेस वगैरह है वो सेट कर सकते हैं। अब इसके बाद जो नीचे है उस पर हम लिख देते हैं let's say click here to reach us या फिर गेट uh, कोड या जो भी आपको लिखना है आप यहाँ पे लिख सकते हैं। मैं थोड़ा सा शॉर्ट कर देता हूँ, बहुत लंबा टेक्स्ट हो रहा है। uh, यहाँ पे लिख देता हूँ let's say click click here to let's say enroll, इतना लिख देता हूँ। ये मैंने लिख दिया। आप इसका यू आर एल देना चाहते हैं यहाँ से दे सकते हैं और मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ, राइट। ये हो गया। अभी हमारा कुछ वेबसाइट जो है वो इस तरीके की दिख रही है। अब थोड़ा सा इसके अंदर काम और करना पड़ेगा सो that कि ये और प्रोफेशनल दिखे। उसके लिए वेरी सिंपल it is, हमें यहाँ पे कलर जो फॉन्ट का कलर है जो ये पहले तो इसको थोड़ा ऊपर कर देते हैं। एडवांस में जाएंगे तो you can see यहाँ पे मार्जिन और पैडिंग दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। पैडिंग बॉक्स के अंदर होता है, मार्जिन बॉक्स के बाहर होता है। तो हम यहाँ पे मार्जिन को जो है मैं यहाँ पे टॉप मार्जिन को माइनस में लेके जाता हूँ। ये मैंने यहाँ से सेट कर दिया जहां जहां मुझे चाहिए था और इसको कर लेते हैं अपडेट। अब बटन जो है ये मुझे थोड़ा सा नीचे चाहिए है तो मैं इसको थोड़ा सा मार्जिन पे जाता हूँ, बॉटम साइज पे या टॉप साइड पे मैं इसको बढ़ा देता हूँ, राइट। ये मैंने यहाँ पे कर दिया। अब जो ये जो हमारा बटन है इस पे काम करना है। इस पे काम करने के लिए आप यहाँ से पहले तो जो टेक्स्ट वगैरह मैंने बताया चेंज कर सकते हैं। जो कलर है इसका वो मुझे चाहिए let's say yellow, right. तो मैं यहाँ पे कलर ले लेता हूँ जो कि ग्रीन है अभी, थोड़ा सा और इधर लेके चलते हैं और इसको मैं येलो काइंड ऑफ कर देता हूँ। पर येलो कर रहे हैं तो व्हाइट फॉन्ट दिख नहीं रहा, तो फॉन्ट का कलर जो है वो मैं ब्लैक करना चाहता हूँ, तो मुझे उसको ब्लैक करना पड़ेगा। ये मैंने यहाँ पे ब्लैक कर दिया। अब इसको जो है अगर आपको थोड़ा सा और कोई चेंज करना है, लाइक उसका जो थिकनेस वगैरह, टाइपोग्राफी वगैरह, तो आप यहाँ से कर सकते हैं, राइट। इसका size you can see the way you want, आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। Let's say मैं यहाँ पे ट्वेंटी कर देता हूँ, ट्वेंटी पिक्सल, तो और ये मैंने सेट कर दिया। अब इसके बाद जो मेरा जो बटन है ये बेसिकली क्या है, ये मैं ऐसा नहीं, मैं थोड़ा सा गोल चाहता हूँ, तो you can see यहाँ पे नीचे बॉर्डर रेडियस है, तो बॉर्डर रेडियस को थोड़ा सा बढ़ाते हैं। ये देख सकते हैं ये आपका बटन जो है परफेक्ट जैसा मुझे चाहिए वैसा मैंने सेट कर दिया। और रिफ्रेश करते हैं एंड you can see अब पहले से वेबसाइट जो है वो ऐसा लग रहा है कि हाँ यार कुछ प्रोफेशनल जो वेबसाइट है वो काइंड ऑफ दिखने लगी। बट अभी थोड़ा सा और काम करते हैं, इसमें ऊपर स्पेस डालते हैं, इसमें नीचे भी स्पेस डालते हैं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो हमारा कंटेनर है इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर चलते हैं एडवांस के अंदर, और यहाँ पे ये जो लिंक है इसको आपने ब्रेक कर देना, ताकि आप जो भी जहां पर भी करोगे वहीं पे आपका अपडेट जो इसका जो मार्जिन है वो इंक्रीज या डिक्रीज हो। अगर आप इसको टिक रखेंगे तो ये चारों तरफ में एक साथ करेगा। मैं करके दिखाता हूं एक बार, तो you can see सभी में आपका जो है ये चेंजेस हो रहे हैं, चारों तरफ में चेंजेस हो रहे हैं। तो मुझे ये नहीं चाहिए, मैं चाहता हूं कि एक ही साइड पे करे जहां पे मैं करूं। मैं टॉप पे बढ़ा देता हूं, राइट, ओके। यहाँ पे मार्जिन बढ़ाने का है, मार्जिन को कर देते हैं zero, we don't need margin. हमें पैडिंग पे काम करना है, तो पैडिंग पे काम कर लेते हैं। Let's say ये आया मजा, अब फिफ्टी, और यहाँ पर भी बॉटम में भी हम थोड़ा सा इसको फिफ्टी तक के ले जाते हैं, let's say fifty one fifty one, और इसको कर लेते हैं अपडेट। अपडेट करने के बाद अब अगर आप देखेंगे, so now you can see it is looking more professional, more beautiful. Simultaneously आप जो भी करना चाहते हैं, whatever you want to do, आप यहां से एक और कंटेनर ले लें, राइट, फ्लैक्स बॉक्स ले लें। ये मैंने एक सिंगल फ्लैक्स बॉक्स चाहिए, डबल चाहिए, जैसा चाहिए वैसा आप ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे let's say एक फ्लैक्स बॉक्स मैंने ये ले लिए दो के। अब इसमें से आपको अगर मान लो दो गलती से आ गए, आप एक को डिलीट करना चाहते हो, एक साइड को डिलीट करो और दूसरे वाले को क्या करना है, ड्रैग करके पूरा जैस जितनी विड्थ आपको चाहिए, जहां तक आपको चाहिए वहां तक आप इसको सेट कर लो, राइट, जहां तक आपको चाहिए वहां तक आप इसको सेट कर सकते हो, उससे कोई इशू नहीं होने वाला। खैर ये आपका हो गया। अब इसको जो है डिलीट कर दिया, मैंने आपको दिखाने के लिए किया था। अब अपन चलते हैं और इसको जो है डबल पे ही रखते हैं और मैं इसको क्लिक करता हूँ। अब मैं क्या चाहता हूँ, यहाँ पर देखो ग्रीडिंग, इसके अंदर भी फर्दर कुछ कंटेंट डालना है, तो आप कंटेंट कैसे डाल सकते हैं, तो उसके लिए आपने क्या करना है, इसका जो बैकग्राउंड कलर है let's say इसको हल्का सा चेंज कर देते हैं। इसका जो बैकग्राउंड कलर है क्लासिक में चलते हैं और स्लाइटली मैं ये कर देता हूँ और हल्का सा कलर डाल देते हैं ये वाला, राइट। आप चाहें तो थोड़ा सा सेटिंग कर सकते हैं। अभी हम इसमें भी वापस पैडिंग के ऊपर में थोड़ा सा काम कर लेते हैं। टॉप पे जितनी अच्छी पैडिंग दे पाओगे ना उतना अच्छा आपको कंटेंट जो है वो देखने को मिलेगा। थर्टी फाइव ऊपर कर लेता हूँ, थर्टी फाइव करीब बॉटम में कर लेता हूँ। ये परफेक्ट लग रहा है मुझे, तो मैंने इसको कर दिया अपडेट और यहाँ पे लेते हैं तो you can see आपका ये आ गया। लेकिन अभी नहीं दिखेगा ये थर्टी फाइव थर्टी फाइव वाला, जब आप इसके अंदर कंटेंट डालेंगे तब दिखेगा। तो कंटेंट डालने के लिए हम चलते हैं यहाँ पे। Let's say मैं यहाँ पे ये टेक्स्ट ले लेता हूँ, ये मैंने टेक्स्ट लिख लिया, राइट। और इसके अंदर क्या चाहिए आपको टेक्स्ट में, जो आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं। मैं let's say यहाँ पे लिख देता हूँ डिजिटल मार्केटिंग कोर्स, राइट, ये मैंने लिख दिया। अब इसका कलर कैसा होना चाहिए, ये जो बॉक्स है उसका शेडो वगैरह कैसे होना चाहिए, हर चीज आपको यहाँ पे एडवांस एंड स्टाइल के अंदर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको टेक्स्ट की शेडो चाहिए, आपका टेक्स्ट का सेम चीज है, सेम प्रोसेस है, बस मुझे ये जो है अभी ब्लैक चाहिए, I need black one, right. और मुझे ये सेंटर में चाहिए इसका, तो ये सेंटर में आ गया, ओके। अब टॉप पे इसमें भी आपको कोई पैडिंग वगैरह चाहिए या मार्जिन चाहिए, you can define that also. यहाँ से आप पैडिंग बढ़ा सकते हैं, इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से मार्जिन भी सेट कर सकते हैं, ये मार्जिन भी सेट कर सकते हैं, the way you want you can do it. अब इसके बाद जो है अपन चलते हैं वापस से, फिर टेक्स्ट लेते हैं यहाँ पे। तो ये मुझे टेक्स्ट ऐसा नहीं लेना, तो इसको थोड़ा छोटा करना है तो छोटा कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Let's say मैं यहाँ पे चलता हूँ और ये लिख लेता हूँ यहाँ से, let's say ये वाला है या ये वाला ले लेता हूँ, थोड़ा सा बड़ा टेक्स्ट है। और ये टेक्स्ट मैं सिर्फ आपको दिखाने के पर्पज से यूज कर रहा हूँ, बाकी इसका कोई लेना देना नहीं। तो चलिए इसको जस्टिफाइड कर देते हैं। और इसका जो साइज एंड टाइपोग्राफी है, I need to decrease little bit, right. और इसका जो बोल्डनेस है, I don't need that, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, बहुत ज़्यादा छोटा हो गया, let's say ये कर देते हैं। और अब इसका थोड़ा सा साइज इंक्रीज करते हैं, ओके। अब जो है इसका टाइ जो टाइपोग्राफी है वो मैं करना चाहता हूँ टाइम्स न्यू रोमन, तो ये टाइम्स न्यू रोमन में हो गया। और इसको कलर जो है वो कर देता हूँ, let's say हल्का सा लाइट ब्लैक थोड़ा सा कर देते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप अपना सेट कर सकते हैं। ये कर दिया। अब इसके नीचे क्या चाहिए मुझे, बटन चाहिए, तो ये मैंने ले लिया बटन और यहाँ पे लिख देते हैं एनरोल now.
या फिर एनरोल here, और इसको मुझे चाहिए, ये मुझे चाहिए सेंटर के अंदर, सेंटर में चाहिए ताकि बहुत अच्छा लुक आए। अब इसका कलर जो है अगेन मुझे ये येलो वाला चाहिए, तो आप इसको कॉपी करके भी ले सकते हो, पर ठीक है हम अपने अकॉर्डिंग जो है थोड़ा सा सेटिंग कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो यहाँ पे मैंने ये करा, लेकिन ये दोनों के कलर में ना डिफरेंस नजर आ रहा है मुझे। अगर आपको एग्जैक्ट कलर चाहिए तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करो, बटन पे जाओ, इसका ये रहा टेक्स्ट, इस यहाँ पे नीचे कोड आपको देखने को मिलता है, कोड को कॉपी करो, इस बटन पे आओ और यहाँ पे कलर पे जाओ और कोड को पेस्ट कर दो। You can see exact आपको कलर मैच कर जाएगा, राइट। ये कर दिया। अब इसमें जो लिखना था लिख दिया हमने, और इसके बाद जो है let's say इसका जो टेक्स्ट का कलर है वो हम चेंज कर देते हैं ब्लैक, ये ब्लैक में कर दिया। आप चाहें तो इसको चेंजेस कर सकते हैं, कर जैसा चाहिए वैसा चेंजेस कर सकते हैं। ये हो गया। लेकिन अब जो है ये जो पूरा का पूरा है ये मुझे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, इसमें पूरे को सेलेक्ट करें, यहाँ पे स्टाइल में जाके, एडवांस में जाके सॉरी, यहाँ पे पैडिंग के अंदर पैडिंग को इंक्रीज करें एंड you can see आपका जो टेक्स्ट है वो आपके चारों तरफ में पैडिंग बढ़ती जाएगी और आपका टेक्स्ट जो है वो अमेजिंग सा दिखने लग जाएगा। मैं इसी को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ, इसी को मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ जाके मैं पेस्ट कर देता हूँ, और इसी को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ जाके मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। आप ऐसा भी कर सकते हैं, आप चाहे तो डिफरेंटली अपने अकॉर्डिंग इसको पूरा एग्जैक्टली कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने क्या दिया इसका सेवेंटी नाइन, तो ये भी सेवेंटी नाइन ही होना चाहिए। तो यहाँ पे चलते हैं पैडिंग में जाके सीधा लिख दो seventy nine. Amazing, you can see exactly ये जो है आपका सेट बैठ गया। बट एक चीज और मुझे करनी है, ये जो एनरोल का बटन है जब इस पे कोई होवर करे तो मेरा कलर चेंज हो जाना चाहिए, रिवर्स हो जाना चाहिए टेक्स्ट का कलर, या फिर यहाँ पे ग्रीन बैकग्राउंड कलर हो जाना चाहिए। तो होवर पे क्लिक करना है आपने, होवर पे क्लिक करके आपका बैकग्राउंड यहाँ पे बॉर्डर कलर है और आपका कलर है, कलर कैसा हो जाना चाहिए, तो कलर जो है let's say some kind of let's say black ही रखते हैं, थोड़ा सा ब्लैक अच्छा लगेगा, या फिर थोड़ा सा ऑरेंज काइंड ऑफ डार्क, तो ऑरेंज ले लेते हैं काइंड ऑफ, ये कलर आपका हो जाना चाहिए। और टेक्स्ट का कलर जो है वो हो जाना चाहिए व्हाइट। ये कर दिया एंड you can see हो रहा है कलर चेंज। इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग कलर चेंजेस वगैरह भी कर सकते हैं। अब इसको करते हैं सेव, और सेव करने के बाद यहाँ पे देखते हैं एंड you can see आपकी वेबसाइट थोड़ी सी अमेजिंग लग रही है, राइट। आप चाहें तो इसके अकॉर्डिंग और जैसा चाहिए आपको वैसे आप इसके अंदर शेडो डालनी है तो आप यहाँ से जाके इसमें शेडो के ऑप्शंस भी होते हैं, राइट। यहाँ पे you can see motion effect डाल सकते हैं, रेस्पॉन्सिव कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, राइट। आप एडिशनल कोई सी एस एस वगैरह, लेकिन उसके लिए आपको इसका प्रो लाइसेंस चाहिए, तब आप ये वाला कस्टमाइज सी एस एस का भी इस्तेमाल इसके अंदर कर सकते हैं। लेआउट्स का आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं इसके अंदर में, राइट। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ से टास्क को परफॉर्म कर सकते हैं। ये बैकग्राउंड का ओवरले चाहिए आपको तो ओवरले काइंड ऑफ आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। बॉर्डर का आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं, शेप एंड डिवाइडर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। There are lot of features, आप वन बाय वन करके यूज करके देखें, you will love to create website. आप वेबसाइट घर बैठे बैठे आराम से एंजॉय कर सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं। I hope कि ये जो वेबसाइट मैंने अभी आपके सामने जस्ट एक थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेशन आपको दिया विद नो कोडिंग्स, अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर ऐसे और वीडियो देखना चाहते हो जिसमें और एडवांस लेवल पे आपको वर्डप्रेस या फिर अदर कोडिंग या ग्राफिक या डिजिटल मार्केटिंग के अंदर कुछ भी आप सीखना चाहते हैं तो जल्दी से आपने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, बेल का आइकन दबा देना, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आप तक जो है हमारा नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मैं मिलता हूं एक और नई वीडियो के अंदर। Till then stay safe, good bye guys.
So guys, I hope कि आपको जो है पूरा वेब सर्वर किस तरह से आपने बनाना है और कैसे वर्डप्रेस जो है वो आपके लोकल कंप्यूटर के ऊपर में इंस्टॉलेशन किया जाता है, ये सब आपको पसंद आया होगा। और कैसे वेबसाइट जो है अब आप बहुत आसानी से अपने ही कंप्यूटर के ऊपर में कर सकते हैं प्रैक्टिस। तो चलिए, अभी वीडियो पसंद आ गया हो तो क्या करना है, लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर यहां तक आपको जो है कुछ बेनिफिट लगा है इस कंटेंट के अंदर तो क्या कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल का आइकन दबा देना, ताकि और इससे रिलेटेड जो वीडियोस हैं वो आपको इस चैनल के ऊपर में देखने को मिलते रहें। फिर मिलता हूं एक और नए अमेजिंग वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। Till then stay safe, good bye.